कि अगे हैं यह थे अग्याद अधर हम लोग वीट इस्टोन ब्रिज को शटड़ी कर रहे थे वीट इस्टोन ब्रिज एक प्रिंसिपल है उसके बेशिज पे वर्क करने वाला जो डवाइस है तिस मीटर और स्लाइड वायर व्रिज इस लेक्चर के अंदर हम लोग उस मीटर ब्रिज को डिसकस करेंगे तो जो अपना नेक्स्ट टॉपिक है याद इस मीटर ब्रिज और स्लाइड वायर व्रिज डेक्चर को अपन देखते हैं क्या होता है देखो पहले इसका मैं डायगराम बना देता हूँ यह अपना जो मीटर ब्रिज या स्लाइड वायर ब्रिज होता है यह एक्चुली में एक बुड़न बोड पर अटेश होता है एक बुड़न बोड पर लगा हुआ होता है तो एक लगडी का बुड़न बोड है ठीक है इस पर यह अपना स्लाइड वायर ब्रिज बना हुआ होग पूर्ड में ये अपने पास एक इधर फर्स्ट और ये दूसरी इधर सेकेंड ये कैपिटल एल शेप की एक इधर है एक इधर सेकेंड ये कैपिटल एल शेप की टू कॉपर स्ट्रिप्स होती है ये इधर एंड ए हो गया and this is एंड बी इधर की साइड ठीक है ये टर्मिल्स कनेक्शन्स निकले होते हैं इस वैसे ये दोनों जो टर्मिल्स है ये और भी जो कॉपर स्ट्रिप पर ही है इनके बीच में एक वन मीटर लॉंग वाइर अटेच होता है ये वन मीटर लॉंग वाइर अटेच है होगा एक वन मीटर लॉंग में वाइर लगा देता हूं कॉपर का वाइर होता है तो यह वन मीटर लोग क्या होता है यह वायर अटेच होता है वायर की लेंथ वन मीटर है इसलिए इसको पर मीटर ब्रिज बोलते हैं मीटर ब्रिज मीटर स्टेंड फॉर दा वायर ओफ वन मीटर ठीक है यह जो LCP copper strips है इनके बीच में gap है इस gap को double करने के लिए मतलब दो gap create करने के लिए यह एक और copper की extra strip लगी हुई होती है जो parallel होती है इस के जो parallel होती है इस वर वीटर लोग वायर के तो एक यह terminal A हो गया लैट इधर B यह इधर अपना C This is D इधर E कर देते हैं and this is F ठीक है तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि copper strips those two capital L ship copper strips इधर यह parallel copper strip जो अपने wire के parallel है यह तीनों copper strips के बीच में दो gap create हो रहे हैं जो एक gap होता है first जो gap है D और C के बीच में यह gap D और C के बीच में इधर लगा हुए होता है अपना resistance box resistance box क्या होता है resistance box variable resistance प्रवाइड करने के लिए एक अपना device होता है ठीक है इसके दुरोपन क्या कर सकते हैं different different values of resistance प्रवाइड कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ connect होता है resistance box आर भी से रणोट क्या है और जो second gap है वहाँ connect होता है यह unknown resistance S S is unknown resistance अच्छा wheat store bridge अपनने पढ़ा था wheat store bridge के अंदर अपनने क्या पढ़ा था wheat store bridge से क्या find करते हैं unknown resistance find करते हैं तो भई meter में जोसी principle ले work करता है तो यह भी क्या find करेगा unknown resistance find करेगा तो जिस unknown resistance को अपन को find करना होता है वो gap E और F के बीजना पन लगाते हैं ठीक है अब इस पर यह जो one meter long wire है इसके parallel है ना यहाँ पे लगा हुआ होता है एक meter scale यह जो meter scale है यह one meter long होता है वही one meter का wire है तो scale पे कैसा होगा one meter long actually मैं scale इस wire के नीचे होता है यह जो wire है यह कहा होता है scale के उपर ही होता है तो यह अपना क्या हो गया one meter long scale हो गया ठीक है भई अब यहाँ तो मैंने copper strips उपर board के connect कर दी इसके साथ एक जो बीच में यह D रह गया D terminal इस D terminal से attach होता है एक galvanometer क्या attach होता है एक galvanometer attach होता है और galvanometer का जो second end है वो एक special type की की जिसको बोलते है jaw key special type की की जिसको बन क्या बोलते है jaw key बोलते है उस jaw key से इसका second end क्या होता है attach होता है ठीक है स्लाइडिंग की भी हो सकती है जोकी की जगा पे ठीक है इस जोकी कैसी होती है इस जोकी में क्या होता है कि ये उपर तो कोई इंसुलेटर का कबर होता है उसके अंदर जैसे इसकी निब है ऐसे अंदर एक मैटल की रोड होती है वो मैटल की रोड आगे से शार्प होती है ठीक वो इसके through connection कहा जाता है उपर tip में जाता है तो जोकी को अपन इस तरह पकटते हैं हातों में और इस wire में क्या करवाते हैं टच करवाते हैं जो ये AB wire है ठीक है तो इस तरह pen shape की क्या होती है जोकी होती है अपने पास अब ये जो complete arrangement इसको अपन को चलाना भी है अब चलाने के लिए source लगाना पड़ेगा तो source के लिए अपन A और B के बीच में क्या करते हैं A और B के बीच में attach करते हैं एक तो battery ठीक है प्लस और ये माइनस एक key ठीक है और साथ में एक real state लगाते हैं रियो इस्टेट भी क्या करता है ये भी resistance को vary करवाता है और resistance को vary करके इसके थूपन क्या करते हैं current को control करते हैं क्या मोलते हैं इसको रियो इस्टेट 10th class में पड़ा होगा अपन रियो इस्टेट के बारे में ठीक है रियो इस्टेट के थूपन resistance वेरी करवा के current को control करते हैं, कैसा होता है यह से cylindrical एक pot होता है cylindrical pot में क्या होता है यह से wire लगे हुए होते है ठीक है, इन wires में से एक connection तो अपन इदर से निकालते है इसके उपर क्या होता है इदर ऐसे slide करने वाली key होती है ठीक है, यहां से तो दूसरा connection इस key में से निकलता है इदर से, ठीक है तो अपन क्या करते है, key connect होती है इदर तो इस key को उपर, इसके उपर slide करवाते हैं तो slide करवने से क्या होता है कि माल लो ऐसे connection आ रहा है तो एक key जहां touch करेगी, वहीं से connection बनेगा ठीक है, माल लो इसको मैंने यहां touch करवा दिया, तो इसका मतलब current यह complete wire में से flow हुआ तो L greater हो गई, तो R greater हो गया तो I के value क्या हो जाएगी smaller माल लो इस key को slide करवा कि मैंने यहां touch करवा दिया सीधा तो क्या हो गया, कि current ऐसे आएगा इदर से होता हुआ, direct इस key में से इसा फ्लो हो जाएगा, तो length reduce कर दिया मैंने wire कि, less length और wire में current flow हुआ, तो length reduce हो गई, resistance reduce हो गया, तो current क्या हो जाएगा, increase हो जाएगा तो इस तरह अपन wire की length को change करके इसके अदर क्या कर सकते हैं? resistance को change कर सकते हैं और उसके तरू अपन क्या कर सकते हैं? current को control कर सकते हैं तो रियो state में लगाया ये जो circuit है primary circuit है ये controlling circuit है driving circuit ही बोल सकते हैं इसको अपनम क्यों क्यों कि ये drive कर रहा है इस complete arrangement को ठीक है तो इस complete arrangement में अपने देख लिया थी वाई क्या होता है ये wooden board होता है wooden board के उपर दो L-shape की copper strip लगी होती है इनके उपर polish होती है chrome की जब आप इसे practically lab के अंदर देखेंगे 12 class मा experiment भी है इसका तो वहाँ अपन को ये chrome color की देखेंगी जो इनके उपर polish होती है ठीक है उसके बाद L-shape की जो strips है उनके बीच में two gap made in करने के लिए और parallel strip first gap के अंदर resistance box जो variable resistance होता है जिससे resistance को अपन vary करवाते हैं और दूसरे gap के अंदर एक unknown resistance connect करते हैं बीच में जो terminal है वहाँ galvanometer उसके साथ एक special type की की जो pen जैसे दिखती है जिसको अपन क्या बोलते हैं जो की बोलते हैं वो आपे connect होती है complete circuit को अच्छा एक one meter long wire होता है इसके अंदर अच्छा ये जो strip है ये तो किसकी है copper की है ये जो wire अपने लगाया न ये wire होता है या तो eureka का either eureka और manganin और manganin या फिर होता है ये constantin का eureka manganin ये constantin का इसलिए क्यों क्योंकि इनका resistance और resistivity है न वो high होती है है ये alloys है ये क्या है alloys और अलोय का जो resistivity होता है resistance जो होता है वो conductor के comparison में क्या होता है higher होता है तो यहां अच्छा ने copper लगाया तो copper के comparison में high resistance के लिए अच्छा लगाया ये wire लगाया ये यूरे का इनका has been constantin का है driving circuit अबन बोल रहे हैं, यहाँ एक मैंने बैटरी लगा दी, एक की लगा दी और एक क्या लगा दी है, मैंने रियोस्टेट लगा दिया, ठीक है, यह हो गई इसके circuit की बाद, अब इसमें देखो क्या है, यह वर्क कर रहा है कि इसमें wheat stone bridge के principle पे, ठीक है, तो wheat stone bridge में क्या होता था, wheat stone bridge में अपने यह देखते थे, कि वाई उसके अंदर four resistances होते थे, four resistances P, Q, R और S, R होता था variable resistance, ठीक है, तो कहां है variable resistance, यह रहा, that means resistance box जो है वो behave करेगा as variable resistance R, ठीक है, as जो होता था, वो होता था unknown resistance, तो S वो ही मैंने यह connect किया है unknown resistance, ठीक है, हमने देखा था कि R के साथ parallel में P होता था, S के साथ parallel में Q होता था, ठीक है, और इनके बीच में होती थी एक bridge branch, याद है ना इस तरह का ही था, wheat stone bridge, यह galvanometer, इधर P, इधर Q, इधर R, इधर S, P के साथ ही R, Q के साथ ही S, और इनके बीच में क्या होता था, यह bridge branch galvanometer, तो P, R के साथ होना चाहिए P, तो यह जो अपने wire लगा है ना 1 meter long, यह resistance P के लिए और Q के लिए ही लगाया है, ठीक है, तो R के साथ इस wire पे यहाँ तो होगा P, और S के साथ wire पे यहाँ होगा क्या, Q, ठीक है, और बीच में bridge branch जिसमें galvanometer है, तो G जो है वो क्या हो गई, वो bridge branch हो गई, ठीक है, G क्या है, जिसमें galvanometer लगा हुआ, यह branch क्या हो गई, bridge branch हो गई तो bridge branch है यह इसके इधर तो P यह तो P और इसके इधर यह क्या हो गया Q हो गया ठीक है अब यह resistance मुझे देता नहीं है P और Q के यह मुझे use करने है Wheatstone Bridge के principle के according अब Wheatstone Bridge का principle था वो क्या कहता था आप याद करें Wheatstone Bridge का principle यह कहता था कि माल लो अपने पास यह arrangement है 4 resistance का P Q RS का तो अगर P और Q का ratio R और F के ratio के equal हो जाए तो जो bridge branch में current होता था ना IG egalometer का current हो क्या होता था जीरो होता था ऐसी पढ़ाता पर ने और upper terminal और नीच वाह terminal जो down terminal है उन दोनों का potential same होता था और potential reference क्या होता था जीरो होता था याद है इसी पढ़ा था अचा वाह में ने आप से यह का था कि अपन इसको उल्टा यूज करते हैं वान सैप के जो आपन यूज करते हैं इसको तो उल्टा यूज करते हैं कैसे कि अगर bridge branch के अंदर current IG 0 है तो P और Q का ratio R और S के ratio के equal होगा ऐसे पन इसको वान क्या करते हैं यूज करते हैं तो ऐसा होना चाहिए ठेक है यह जो condition होती थी जिस condition में P और Q का ratio R और S के ratio के equal होता था और IG equal to 0 होता था इस condition को पर बोलते थे balancing condition यही बोलते थे कि भाई अपना जो wheat stone bridge है वो कैसा है वो balance है तो यहाँ पे भी क्या होगा कि अगर IG 0 हो जाए गैलोलो मेटर के अंदर current 0 हो जाए तो P और Q का ratio R और S के ratio के equal हो जाएगा और उस condition में जो अपना meter पर जोगा वो कैसा होगा वो balancing condition में होगा वो balanced होगा ठेक है तो वोई condition मुझे यहाँ पर find करनी होती है और उस ही का use करके मैं no resistance find करता हूँ देखो अगर मैं यहाँ से current flow करवाता हूँ इसका E EMF है इधर से current जाएगा I जैसे wheat stone bridge में गया था यहाँ से divide होगा ठेक है यहाँ से divide होगा तो उपर I1 नीचे I minus I1 इधर से फिर I1 minus IG इसके का मिल जाएगा I मिल जाएगा इसके अंदर distribution of current को अपन अगर wheat stone बारे बाले डाइगराम को बावस देख लें तो उससे समझ सकते हैं कि इसके अंदर distribution कैसे होगा current का ठेक है अपन main point पे आते हैं कि इससे अपन find कैसे करते हैं unknown resistance wheat stone bridge के principle का use करके ठेक है अब देखो कि अगर म length है वो तो 1 meter है ठेक है इस wire के जो cross section area है लेट वो A है कितना है A और इसके जो resistivity है इस facework resistance है वो कितना है रो है इसकी इस 1 meter long wire की जो यूरे का मेंगनिया constant से बना हुआ है cross section area A है और resistivity कितनी है इसकी रो वो तो constant रहेगी ठेक है अब मान लो कि ये arrangement मैंने इसके अंदर लगा अधिया ठेक है और ये arrangement लगाने के बाद अपन क्या करते हैं कि ये जो जॉकी है ना आप देखो जॉकी को मैं से उठा लेता हूं तो connection कट और current flow नहीं करेगा ठेक है मुझे क्या चाहिए कि connection होना भी चाहिए और duration में connection के time IG का होना चाहिए जीड होना चाहिए तो आई जीरो कैसे होगा जब भी अपन मीटर पर उजज करते हैं तो क्या करते हैं कि अपने पास ही मीटर प्रिस का arrangement होता है परहे हाथ में ऐसी जोकी होति है, जो यहां पर इस गैल्बनमीटर से connect होती है, वो जोकी को ले के अपने इस wire पर टच करवाते हैं, должно जयसे इस wire पर इस जोकी को अपने टच करवाते हैं, circuit complete हो जाता है, और गैल्बनमीटर में current flow होने लगता है, और गैलवनावीटर कोईना कोई टिस्वेक्षाण के अब गैलवनावीटर के तो गैWeलोवनानवीटर कर एँच एकसक में कोई नगाव पोटैंचिलीuros addition है कोई नगाव से करेंट वीक्षाण घुत नगाव थो भूर है जो वैइर है इसका कुस नगाव डिस्टनस हले और resistance R equal to क्या होता है? रो एलपोन होता है मतलब length पे depend करता है resistance तो मतलब इस jockey को पन यहां की जगा यहां अगर मालनो touch करवा रहे है starting में तो यह P है पूरा और यह Q है तो इसकी जो कुछ length होगी उसका according इसका resistance होगा इसका resistance इसकी length का according होगा मालनो इसकी length को change करवा गए जो की को यहां touch करवा दूँ तो P की length decrease होगी तो इसका resistance चेंज होगा Q की length भी change होगी तो Q का resistance भी change होगा इसका मतलब उस सराइम अगर resistance चेंज होगा तो potentials भी change होगे इन points के और अगर potentials change होगे तो current की value पे चेंज होगे इसका मतलब इस जोकी को अगर इस wire पे में slide करवा हूँ मतलब अलग-अलग point पे different different points पे touch करवा हूँ तो हर बार galvanometer में current की value कहती आएगी different different आएगी क्यों क्यों क्योंकि potentials different different होगे हरे point के ठीक है तो अपन क्या करते हैं कि जोकी को इस wire पे touch करवाते हैं galvanometer में deflection आता है लेकिन अपन को तो balancing condition ऐसी देख नी है जहां पे IG का हो 0 हो तो उसके लिए अपन क्या करते हैं यह जो अपने हाथ में जोकी है ना इसको इस wire पे slide करवाते हैं wire पे slide करवाने से क्या होता है कि current की value चेंज होती है अब galvanometer तो क्या करता है double deflection देता है double side deflection देता है left side में भी और right side में भी तो इस meter bridge का connection आपका correct है यह check करने का तरीका है कि आप इसको जब इधर एक side में touch करवाएं left में touch करवा रहें तो galvanometer में deflection left में जाना चाहिए इसको right में touch करवाने तो galvanometer में deflection right में जाना चाहिए मतलब dono ends में touch करवाने पर जो deflection की direction है वो क्या हो जाने चाहिए change हो जाने चाहिए ठेक है क्यों यहां से मानलो higher potential है यह point है positive connected है तो जैसे-से length increase होती जाएगी potential क्या होता जाएगा reduce होता जाएगा potential reduce होता जाएगा तो क्या होगा potential difference जब होगा इसके साथ इन points का तो भो भी change होगा potential difference change होगा potential difference कहीं जादा होगा कहीं कम होगा current हो सकता है कि एक बार नीचे से उपर जाए तो हो सकता है अगली बार उपर से नीचे आए potential के साथ current की direction भी क्या हो जाएगी change हो जाएगी क्योंगी current तो हमेशा higher potential to lower potential जाता है तो जब आप jockey को इसमें slide करवा रहे होंगे तो एक side लाएंगे left जाएगा दूरी side लेकी जाएगे right जाएगा मतलब बीच में कहीं ना कहीं ऐसी condition आएगी जिस condition में galvanometer के अंदर जो deflection है वो क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा means current के value क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी जब जौकी को touch करवाने के बाद भी galvanometer में current IG 0 होगा तो उसी को अपन क्या बोलते है इसकी balancing condition बोलते है पने बोलेंगे कि meter risk balance में है balance में है तो उस condition P और Q का ratio R और S का ratio के equal होगा तो let वो balancing जो मुझे मिली let जो balancing मिली वो मितम मिली जब इधर जो length थी L और complete 100 cm है तो इधर length हो जाएगी 100 minus L मथलब जोकी को touch करवाया touch करवाने पे जहाँ current 0 हो गया तो वो किस length पे हुआ let इधर से A से तो L length पे हुआ let A A G ठीक है और G V की length उस्ता में कितनी थी 100 minus L थी ठीक है इस इन length पे क्या होगी है ये length कहां से major कर ली scale से major कर ली इन length पे let I T 0 हो गया तो ये balancing condition आ गई तो अगर I T 0 हो गया balancing condition आ गई तो P और Q का अगर ratio निकालू ठीक है तो P अगर में निकालू resistance P क्या formula होता resistance का row resistivity into length और अपन में क्या होता है area तो resistance of this portion A G क्या हो जाएगा A G portion जिसको पन क्या बोल रहे है P उसका resistance कितना होगा resistivity तो रो है length कितनी है L और cross section area कितना है A that means L length पे अगर balancing हो रही है तो P जो resistance है उसकी value कितनी होगी मतलब इस wire के portion का resistance कितना होगा row L upon A होगा ठीक है ऐसे इधर ये GV जो आई Q है इसको Q की तरह treat करेंगे तो Q equal to resistivity तो same होती है इसकी length 100 minus L और upon cross section area तो same है तो ये किसकी value हो जाएगी Q की value हो जाएगी means equation 2 मुझे मिल जाएगी तो अगर मैं P upon Q find करूँ P upon Q row L upon A row 100 minus L upon A A होगा इस values put कर दी जो cancel out हो रहा है उसको तो cancel out कर दो P upon Q के आगया L upon 100 minus L आजाएगा that means जो P और Q का ratio है जो P और Q के value तो मुझे नहीं पता वो तो पता ही नहीं है मुझे है ना तो नहीं पता तो मैंने मुझे requirement किस की है अपना principle apply करने के लिए मुझे तो P or Q के ratio की requirement है only तो ratio मैंने नकाल दिया कितना आएगा L upon 100 minus L तो अगर अपना ये wheat stone sorry meter bridge balancing condition में है तो balancing condition में P upon Q equal to क्या होगा R upon S that means R upon S will be what P upon Q L upon 100 minus L S find करना होता मुझे तो R 100 minus L और upon L तो इस तरह अपने से S की value find कर सकते हैं उसके लिए मुझे only क्या find करना है एक तो R की value चाहिए कि resistance box में आपने कितना resistance apply किया वो अपन अपनी side से apply कर सकते हैं resistance box में different keys होती हैं उस वे से अपन देख के resistance apply करते हैं वो कोई भी आप कर सकते हो अपनी दरब से उसके अलाबा और क्या चाहिए L L वो length है किस से terminal A से जिस length पर जोकी को touch करवाने पर अपन का current कितना हो गया जीरो हो गया यह जो length होती है न L इस L length को बोलते हैं balance length क्या बोलते हैं balance length क्यों क्योंकि इस पर अपना meter bridge क्या हो गया balance हो गया तो मैं S निकाल सकता हूँ easily उसके लिए मुझे एक तो meter bridge से balance length की value find करनी पड़ेगी और एक तो resistance बोलते है रिजिस्टेंस अप्लाई किया है वो find करना पड़ेगा यह दोनों चीज अगर find हो जाएं तो अपन इस लिए क्या कर सकते हैं resistance find कर सकते हैं ठेक है तो इस सदा मेरा unknown resistance इस meter bridge से find हो सकता है ठेक है कौनता unknown resistance यह S का unknown resistance अगर resistance पता है तो resistivity भी find कर सकते हैं क्या होती है R upon L e तो होती है resistivity तो R rho equal to R means unknown resistance S, S इने note क्या है S upon L तो S की value इदर से मिल जाएगी A cross section area चगी होगा उसके लिए क्या करते है अपन कि यह जो अपने पास यह resistance वाला wire होता है ना जिसका unknown resistance मैंने find किया है उसको अपन 11th class में आपको याद हो मैंने practical करवाई थे screw gauze करवाया था या one-year calipers करवाया था उनकी L7 radiuses find कर दे थे ठीक है छोटा है thin wire है screw gauze की L7 क्या कर सकते है इसकी radius find कर सकते है radius मिल जाएगी तो A cross section area क्या हो जाएगा pi r square तो R find कर लेंगे और L length इसकी length अपन meter scale से major कर लेंगे तो जो भी length आईगी capital से रे note कर दूँ जो भी length आईगी वो यह अपन क्या find कर सकते है इस wire की resistivity भी find कर सकते है तो इसका मतलब slide wire brush grid जो है वो resistance के साथ साथ और अपन को क्या provide कर सकता है resistivity भी provide कर सकता है ठीक है भाई तो इसकी length से अपन क्या करते है यह resistance और resistivity दोनों find करते है ठीक है भाई अच्छा इसमें क्या है कि इसको use करते time कुछ चीज़ों का अपन को ध्यान रखना पड़ता है किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है देखो सबसे पहली बात तो क्या है कि कुछ जैसे अगर मालो इसके अंदर मेरो को most accurate value चाहिए है ना मतलब यह most sensitive तब होगा तब ही अब उनको most accurate value देगा resistance की तो यह most sensitive तब होता है जब अपनको जो IG0 कहां मिले, mid में मिले मतलब जोगी को mid में टॉच करवाने पर अगर IG0 मिल जाए तो यह जो अपना meter वे जहे सबसे ज़्यादा sensitive होगा ठेक है ना, most sensitive होगा है उस समय ठेक इसके अलाबा देखो क्या है कि अचा यह, माल लो, mid में पर रखना है तो उसके लिए अपनको इस RV की value को change करना पड़ेगा तो RV की different values अपने इस तरह set करते हैं कि अपनको maximum जो deflection है 0 को का मिल जाए center में मिल जाए ठेक है इसके साथ क्या होता है कि माल लो, आप इसको use कर रहे हो ठेक है और use करते time आपने क्या किया कि भई, long time के लिए आपने इसको बैटरी को इसकी बैटरी को on करके रख दिया ठेक है भई, more than one reading लेते है अपन कोई भी experiment जब करते है यह अपने 11th class में पड़ा है कि end reading लेने से जो error है वो one upon end times reduce होती है ठेक है तो more than three, four, five readings अपन लेते हैं इसके अंदर तो 12 reading लेने के लिए अपने key को on छोड़ दिया cell on रहे गया current flow होता रहा तो wire जो अपना कैसा हो जाएगा heat up हो जाएगा temperature increase होगा temperature के साथ अपन को पता है resistance भी क्या होता है vary करता है तो अगर अपन continuously इसके अंदर battery से current flow करवाते रहेंगे temperature से इसका resistance vary करेगा तो अपन के पास R की value sorry P और Q की जो values है वो क्या हो जाएगी गड़वड हो जाएगी change हो जाएगी तो उससे मेरे को ST correct value नहीं मिलेगी तो अपन को इसको use करते समय करते time ये भी याद रखना है कि भाई अपन को इसके अंदर जो अपनी battery है ना उसको continuously on position में नहीं रखना है ठीक है इसके लाब और क्या याद रखना है इसके लाब जब आप जोकी को इस पर टच करवा रहे हो अपन क्या कह रहे थे कि balancing condition लेनी हो जी तो इसके लिमेट जगा जगा पर टच करवाँगो जोकी को तो जोकी को आपको इस पर ऐसे slide करके गिस के नहीं चलाना अगर आप ऐसे slide करेंगे ना इसके उपर तो क्या होगा यह wire जो होता है वो wire उपर ते क्या हो जाता है गिस जाता है wire गिस जाएगा उसका cross section area अगर उसकाRECANGE हो जाएगा और अगर उसका A change हो जाएगा तो ए के Mer Lear करने से क्या होगा R की value भी change हो जाएगी तो R की value जायेगी तो भी अपन को S की correct value नहीं मिलेगी तो इसका मतलब वपन को इसके उपर जोकी को ऐसे गिसके भी नहीं चलाना ठीक है और क्या ध्यान रखना होता है देखो इसके अंदर एक error होती है जुसको बोलते है end error ठीक है end error क्यों generate हुई कि देखो वई यहाँ अपने end area यहाँ अपने end भी लिया यहाँ बन की balance length मिल गई यह जो length है इसको पने P ले लिया इस length को पने Q ले लिया अब यहाँ से start करके यहाँ तक बन P ले रहे हैं ठीक है लेकिन देखो ऊपर जो यह L6P copper strip है इससे अपने रहे resistance box और यह connect कर रखा है है ना क्या इसका कोई resistance नहीं होगा क्या कुछ ना कुछ resistance होगा वहले copper का है तो वायर में कुछ ना कुछ नेगलिजबल भी तो कुछ तो resistance होता होगा ना तो वो resistance यह तो अपने इसके अंदर add ही नहीं किया जबकि connection तो यहाँ से और यहां तक है complete है resistance तो इसका आना चाहिए था ऐसी अपने इसका resistance लिया इदर अपने इसको भी calculation में लिया इतने वायर को तो यह जो वायर रह गए आना तो यह ends एल शेपी जो scripts रह गई इनसे जो error generate होती है उसको अपन बोलते है end error क्या बोलते है end error मतलब end अपने पर नहीं लिये तो उसका correction क्या है बई end error का correction यह है कि आप यह try करें कि आपकी जो reading है वो कहा है center में ही आए mid क के आसपास ही आए तो अगर आपने अपनी जो reading है वो mid point के आसपास ली तो आपकी जो end error है आपका जो end error है वो भी क्या हो जाएगी correct हो जाएगी ठीक है तो यह कुछ चीजे हैं अपन को meter bridge को use करते time ध्यान में रखनी चाहिए ठीक है और इसका use तो practically है 12th class में ठीक है तो अ अपन को और ज्यादा अच्छे से यह clear होगा ठीक है भई अभी तो अपने इसको only theory है पड़ा है इसके basis पर जो numericals होंगे आपकी book में है वो आप कर ले next lecture में देखेंगे next topic that's all for today thank you